जय हिंद दोस्तों, आपका मोस्ट वेलकम है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जो कि है Resham Classes। लेकिन सबसे पहले comment सेक्शन पे जय हिंद ज़रूर लिखिए। प्रमोशन के लिए बहुत अच्छी अपडेट है और उसी के साथ साथ ही हम आपको बता दें कि ये वीडियो अब तक की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि इसमें आपको first year, second year, final year, promotion, admit card and everything about IGNOU सब कुछ है इस वीडियो में। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी लेकिन बहुत काम की होगी। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड सबसे पहले सब्सक्राइब करना हमारे अनदर यूट्यूब चैनल को जो कि है doctor Aarohi health care. Please subscribe करें इस चैनल को क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारी वैसी अपडेट मिलेगी जो आपको कहीं जानने को नहीं मिलेगी। जल्दी से जल्दी सबसे पहले वीडियो देखने के बाद इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले बताते हैं कि IGNOU की तरफ से आपका hall ticket जो है रिलीज़ हो चुका है, लेकिन सवाल बहुत सारे, बहुत सारे सवाल। क्वेश्चन नंबर वन, जिन छात्रों ने री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया और ना ही एग्जामिनेशन फॉर्म भरा है तो क्या उन्हें promote कर दिया जाएगा? सबसे बड़ा सवाल है कि क्या री रजिस्ट्रेशन नहीं किया, रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो क्या उन्हें प्रमोशन दिए दिया जाएगा? क्वेश्चन नंबर टू काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के स्टूडेंट का क्या होगा, आ, क्या उनका प्रमोशन होगा या दिसंबर में उन्हें एग्जामिनेशंस देने पड़ेगी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या दोबारा जुलाई सेशन में छात्रों का प्रमोशन संभव है? इज इट पॉसिबल? क्या ये पॉसिबल है? क्वेश्चन नंबर फोर है, हमारा hall ticket क्यों नहीं डाउनलोड हो रहा है? हमने भी जुलाई 2021 परीक्षा में फॉर्म भरा था। 2021 टर्म एंड एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के बावजूद भी आपका hall ticket रिलीज़ नहीं हो रहा है, क्यों? जिनका hall ticket पर इनरोलमेंट नंबर आ रहा है क्या उनकी परीक्षा होगी? इनरोलमेंट नंबर आ रहा है तो क्या उनकी परीक्षा होगी? And final question, hall ticket नहीं आया तो हो सकती है प्रमोशन रद्द। ध्यान दीजिएगा, अगर आपका hall ticket नहीं रिलीज़ हुआ तो प्रमोशन रद्द हो जाएगी। बहुत सारे क्वेश्चन हैं, ये आप सबने ही पूछे हैं। चलिए एक करके सारे सवालों का जवाब देते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, जिन छात्रों ने री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया और ना ही एग्जामिनेशन फॉर्म भरा है तो क्या उन्हें promote कर दिया जाएगा? तो यहाँ पे कंडीशन दो है, बिल्कुल भी नहीं। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात, IGNOU ने पिछले बार यानी कि जब उन्होंने पहली दफ़ा प्रमोशन दिया था, ये आप नोटिस देख रहे हैं 10 दिसंबर 2020 का, इसमें जब IGNOU ने आपको नोटिस दी थी प्रमोशन का तो उन्होंने क्लियरली एक चीज़ मेंशन कर दी थी कि स्टूडेंट ध्यान दीजिए कि यहाँ पे प्रमोशन प्रोवाइडेड उन कैंडिडेट को की जाएगी those student who have registered re-registered in academic session 2019 and 20 as per the following detail।
यहाँ पे जो जिस भी कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन और री रजिस्ट्रेशन किया था एकेडमिक सेशन 19-20 में, उनको यहाँ पे प्रमोशन मिलेगा। यानी यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भरा था नहीं भरा था। प्रमोशन किस बेसिस पे हुआ? रजिस्ट्रेशन और री रजिस्ट्रेशन के बेसिस पे। तो अब आप देखिए कि क्या आपने री रजिस्ट्रेशन करवाया था सेकेंड ईयर के लिए। अगर आपने री रजिस्ट्रेशन सेकेंड ईयर के लिए नहीं करवाया, या फिर अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं और आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, तो फिर आपका प्रमोशन नहीं होगा। यानी मेन इंपॉर्टेंट ये है कि आपका रजिस्ट्रेशन और री रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। नंबर टू जो सवाल है उसकी ओर हम चलते हैं। Question number two is that कि फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट का क्या होगा, क्या उनका प्रमोशन होगा या दिसंबर में देनी होगी परीक्षा। IGNOU ने कह दिया है कि अभी हम फिलहाल तीन अगस्त से एग्जामिनेशन लेने वाले हैं फाइनल ईयर और बैकलॉग स्टूडेंट्स का। क्लियर कर लीजिए, सिर्फ फाइनल ईयर और जो बैकलॉग स्टूडेंट्स हैं उनका, जिनकी परीक्षा या फिर उन्होंने कभी दी नहीं थी, बैकलॉग स्टूडेंट्स थे, या फिर जो अब भी फिलहाल फाइनल ईयर में, चाहे वो ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हो, पीजी के फाइनल ईयर में हो, या फिर पोस्ट डिप्लोमा कोई भी कोर्सेज कर रहे हैं, फाइनल ईयर होना चाहिए। तो अब आप डिसाइड कीजिए कि क्या आप फाइनल ईयर में हैं, क्या आपने 2021 जुलाई में फाइनल ईयर के लिए फॉर्म भरा था? अगर आपने 2021 के टर्म एंड एग्जामिनेशन में फाइनल ईयर के फॉर्म भरा था एग्जामिनेशन के लिए, तो फिर आप यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन देना होगा। अदरवाइज आप सेकेंड ईयर और फर्स्ट ईयर में हैं तो प्लीज़ आपको एग्जामिनेशन देने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे क्लियरली IGNOU ने कह दिया था कि आपका पोस्टपोन कराया जाएगा, लेकिन आपका एग्जामिनेशन पोस्टपोन होकर दिसंबर कर दिया गया है। लेकिन इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे ये है कि ugc जो नोटिस जारी की है इन्होंने, ये नोटिस उन्होंने कब जारी की है ज़रा आपको दिखा देते हैं। ये नोटिस जारी हुई है जुलाई 2021 में, और इस नोटिस में क्या कहा गया, इस नोटिस में पूरी डिटेल दी गई है और ये डिटेल ऑल ओवर इंडिया के सभी यूनिवर्सिटी को माननी होगी, ठीक है। यूनिवर्सिटी को माननी होगी। उन्होंने क्या कहा है, एग्जामिनेशंस करवाने के लिए कहा है 21 अगस्त तक जितनी भी एग्जामिनेशन है फाइनल ईयर की वो आप ज़रूर से ज़रूर करा लीजिए, चाहे किसी भी मोड पे हो। दूसरे पे यहाँ पे एकेडमिक कैलेंडर में क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे एकेडमिक कैलेंडर में ये लिखा हुआ है कि जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं, पहले तो यहाँ पे एग्जामिनेशन कराने की बात की गई और यहाँ पे देखिए, for the intermediate semester year student assessment shall be based on internal evaluation and previous semester as suggested in 2020 guideline. Intermediate, uh, intermediate semester के जो भी स्टूडेंट है, यानी कि फाइनल ईयर को छोड़ के बाकी जितने भी स्टूडेंट हैं, उनको कह दिया गया है कि जैसे 2020 के गाइडलाइन में आपको प्रमोट करने की बात की गई थी, इस बार भी आपको वैसे ही प्रमोट कर दिया जाए। ugc ने क्लियरली कह दिया है। अब देरी हो रही है तो हमारी यूनिवर्सिटी से, यूनिवर्सिटी को देरी क्यों लग रही है? यूनिवर्सिटी को देरी लग रही है जस्ट बिकॉज एग्जामिनेशंस है, उसके बाद ही वो फैसला लेगी। यानी कि आपकी पॉसिबिलिटी 95% है, 5% सिर्फ इसमें मंजूरी चाहिए यूनिवर्सिटी को। बट अगर यूनिवर्सिटी नहीं करती है आपको promote, तो फिर हम फाइट कर सकते हैं on the basis of UGC guideline. UGC के गाइडलाइन के हिसाब से आपको हक है कि आपको प्रमोशन मिलेगा। अब आप बताइए कि प्रमोशन होगा या नहीं, आपको तो निश्चिंत हो जाना चाहिए, लेकिन 95% चांसेस है, लेकिन सिर्फ 5% अगर यूनिवर्सिटी नहीं करती है तो आप अपने लिए फाइट करना जानते ही हैं। चलिए अब बात करते हैं थर्ड, यहाँ पे है कि क्या दोबारा जुलाई सेशन के छात्रों का प्रमोशन संभव है? बिल्कुल भी पॉसिबल है, जैसा कि मैंने अभी नोटिस में दिखाया यूजीसी के। नेक्स्ट है कि हमारा hall ticket क्यों नहीं डाउनलोड हो रहा है, हमने तो जुलाई सेशन के लिए परीक्षा फॉर्म भी भरा था। देखिए दो तीन रीज़न हो सकते हैं। अगर आपने जुलाई सेशन के लिए फॉर्म भरा था तो आपका फॉर्म हो सकता है सबमिट नहीं हुआ होगा सही से, आपने स्टेटस चेक नहीं किया। नंबर टू रीज़न ये हो सकता है कि आपका hall ticket download ना होने की वजह सर्वर में भी प्रॉब्लम हो सकती है, लेट से भी डाउनलोड हो सकता है और उसके साथ साथ ही आपको दूसरे तरीके का भी hall ticket दिया जा सकता है। अब आप देख लीजिए कि आपने क्या किया है, हो सकता है आपका फंड जो है यानी कि आपका पेमेंट सही से नहीं हुआ होगा, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे जिनका hall ticket पर इनरोलमेंट नंबर आ रहा है, क्या उनकी परीक्षा होगी? अब इनरोलमेंट नंबर आने से क्या आपका एग्जामिनेशन हो जाएगा? चलिए इस बात को क्लियर करते हैं। इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी ने ये कहा है कि यहाँ पे hall ticket के बारे में, यहाँ पे जिसके यहाँ पे इस बार यानी कि अगस्त में दो तरह के hall ticket रिलीज़ हो रहे हैं। एक hall ticket कुछ इस तरह से जिसको आप देख सकते हैं, जिसमें फोटोग्राफ नहीं है एंड सारी डिटेल्स है, एग्जामिनेशंस की डेट है, और दूसरी है कि यहाँ पे कोई डेट वगैरह कुछ नहीं है, सिर्फ यहाँ पे है कि आपका नोटिस में लिखा हुआ है कि इनरोलमेंट नंबर इतना और hall ticket आपका इशू हो गया है एंड यहाँ पे एक नोटिस दी गई है। तो जिसका भी, जिस भी कैंडिडेट का ऐसा hall ticket आ रहा है, आपका एग्जामिनेशंस अगस्त में नहीं होने वाला है। तो ध्यान से सुनिए कि आपका एग्जामिनेशन अगस्त में नहीं होगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एनरोलमेंट नंबर आपका ऐसा आ रहा है तो आपका hall ticket आएगा ही, सॉरी आपकी एग्जामिनेशन हो गई ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hall ticket नहीं आया तो क्या हो सकती है प्रमोशन रद्द? तो यहाँ पे जी हाँ, जिस कैंडिडेट का hall ticket नहीं आया, बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हैं। अब देखिए, अगर बाय द वे आपका एग्जामिनेशन दिसंबर में देना ही पड़ा, ऐसे ओनली फाइव परसेंट चांसेस है, लेकिन अगर प्रमोशन नहीं हुई तो देना पड़ा, तो फिर क्या होगा? आपने जुलाई में एग्जामिनेशन फॉर्म भरा, आपका hall ticket रिलीज़ ही नहीं हो रहा, कुछ नहीं दिखा रहा, एरर आ रहा है, तो आप समझ लीजिए कि आपका फॉर्म जो है सबमिट नहीं हुआ था सही सही तरीके से। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि आपका प्रमोशन रद्द हो जाएगा। मेन है कि आपने रजिस्ट्रेशन और री रजिस्ट्रेशन ज़रूर किया हुआ होना चाहिए। Thank you so much. Video आपको बहुत अच्छी लगी होगी उम्मीद है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा एंड comment सेक्शन पे जय हिंद तो ज़रूर लिखिएगा। Thank you.